Elite Study platform पर आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज में हम डिस्कशन कर रहे हैं जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी की कोचिंग के बारे में। आज का लेक्चर नंबर है 14 और इसमें हम पढ़ेंगे कंप्यूटर नेटवर्क्स क्या होता है। तो आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं डेफिनेशन से। A computer network is a group of computers that use a set of common communication protocols over digital interconnection for the purpose of sharing resource located on a provided by the network nodes. देखिए, साधारण भाषा में यदि हम बात करें तो कंप्यूटर नेटवर्क का, का मतलब होता है डिफरेंट तरह के कंप्यूटर्स को आपस में जोड़ना। ठीक है जी। अब हम इसमें आज इसमें पढ़ेंगे काइंड्स क्या होते हैं, किस तरह से कंप्यूटर्स को आपस में जोड़ा जाता है, क्या उनके बेनिफिट्स है, पूरा का पूरा ओवरव्यू इस वीडियो में करने जा रहे हैं। सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि नीड ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क से हमें ज़रूरत क्या है। आखिर में ये जो कंप्यूटर नेटवर्क का कंसेप्ट है, कंप्यूटरों को आपस में जोड़ने की हमें आवश्यकता क्या पड़ती है। तो यहाँ पे देखिए डिस्कशन करेंगे one by one, file sharing के लिए, रिसोर्स शेयरिंग के लिए, उसके बाद प्रिंटर शेयरिंग के लिए, कम्युनिकेशन एंड कोलैबोरेशंस के लिए, रिमोट एक्सेस के लिए, बेटर कनेक्टिविटी के लिए, सिक्योरिटी के लिए और स्पीड के लिए। देखिए, computer networking के आने के बाद जो कंप्यूटर के रिसोर्सेज है उसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ है। जैसे उदाहरण के तौर पे बात करते हैं कि यदि आपके पास 10 कंप्यूटर, 10 एम्प्लॉय आपके पास काम करते हैं, आपके पास प्रिंटर एक ही है। यदि नेटवर्किंग नहीं होती तो आपको क्या करना पड़ना था, 10 के 10 लोगों का यदि आपने प्रिंट आउट लेना है तो आपको 10 प्रिंटर्स वहाँ पर लगाने पड़ने थे। तो यहाँ पर आपने क्या किया, आपने सारे कंप्यूटर्स को शेयरिंग में किया और यहाँ पे आप एक ही प्रिंटर से सारा काम करवा सकते हैं। इसी तरह से एक और एग्जांपल के माध्यम से समझते हैं। यदि आपके पास इंटरनेट का एक ही कनेक्शन है, ठीक है जी, यदि आपके पास ये नेटवर्किंग का कंसेप्ट नहीं होता तो आपके लिए काफ़ी टफ हो जाता कि आप किस तरह से वहाँ पे अपने इंटरनेट की एक्सेस देते। तो देखिए सारा का सारी चीज़ कितनी आप देख रहे होंगे यहाँ पे कितना वैल्यूएबल आपको लग रहा होगा कि ये नेटवर्क तो सच में ही बड़े काम की चीज़ है। ठीक है जी। डिफरेंट तरह के नेटवर्क्स टाइप होते हैं, आइए यहाँ पे डिस्कस करते हैं। सबसे पहले है पैन, जिसे पर्सनल एरिया नेटवर्क कहते हैं। ठीक है, देखिए इसमें जैसे हमारे घरों में भी छोटे छोटे आप वाईफाई से 4-5 लोगों को अपने नेट नेट की इंटरनेट की एक्सेस देते हैं, तो क्या बन गया, ये हमारा एक पर्सनल एरिया नेटवर्क बन गया। नेक्स्ट वन इज है कैन, जिसे कहा जाता है कंट्रोलर की जगह पे यहाँ पे कैंपस कर लीजिएगा, संशोधित किताब में से अपडेट कर दिया गया है। कैंपस एरिया नेटवर्क, ठीक है जी, is a robust vehicle bus standards design to allow micro controllers to device to communicate with each others applications without a host computers. देखिए, ठीक है, आप इसको कंट्रोलर एरिया नेटवर्क भी कंसीडर कर सकते हैं, या जैसे हम most commonly campus area network भी इसमें होता है, लेकिन यहाँ पे देखिए परिभाषा में क्लियर किया गया है कि जो micro controllers devices to communicate each other application के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, जिसमें एक होस्ट कंप्यूटर भी रहता है। उसके बाद जो सबसे पॉपुलर हमारे पास नेटवर्क होते हैं उसमें लैन का नाम आपने सुना होगा, उसके बाद मैन आता है और उसके बाद बैन आता है। LAN stand for local area network. देखिए इसका क्या होता है, छोटे से एरिया को, छोटे से जियोग्राफिकल एरिया को दिया आपने कि कंप्यूटरों को आपस में जोड़ना है, we can use the LAN. यदि देखिए थोड़ा सा बड़ा है, यदि हम बात करें मैन की, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क की। देखिए ये क्या होता है, ये लैन से बड़ा होता है लेकिन बैन से छोटा होता है, बीच में भी आता है, तो आप इसको इस तरह से भी याद याद रख सकते हैं। मतलब आपने मेट्रोपॉलिटन सिटी लेवल पे अपनी कनेक्टिविटी बनानी है तो उसके लिए आप मैन का इस्तेमाल करेंगे। और उसके बाद जो तीसरा आता है जिसका नाम है वाइड एरिया नेटवर्क। ये देखिए काफ़ी जियोग्राफिकली काफ़ी लंबे एरिया तक के फैला होता है। इंटरनेट का एग्जाम्पल आप बैन के माध्यम से ले सकते हैं। इसको टेलीकम्युनिकेशन के माध्यम से इस नेटवर्क का संचालन किया जाता है। ये बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ से आपको एक प्रश्न जरूर देखने को मिलेगा। मॉडल्स ऑफ नेटवर्क कंप्यूटिंग, इसमें देखिए डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग है, कोलैबोरेटिंग कंप्यूटिंग है और सेंट्रलाइज कंप्यूटिंग है, ये भी आपने याद रखने हैं। डाटा कम्युनिकेशन क्या होता है? Data communication refers to the transmission of this digit data between two or more computers and a computer network और data network in is a telecommunication network <coughs> that allows computers to exchange data. Data communication के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, किसी तरह के डाटा को, जो देखिए डाटा में कम्युनिकेशन में क्या है, हम डाटा को किस तरह से आपने उसको क्या करना है, ट्रांसमिट करवाना है, तो इसके लिए हम टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क एटसेट्रा का इस्तेमाल करते हैं। पीयर टू पीयर नेटवर्क में हम क्या करते हैं, are easy to setup and less expensive to install, क्योंकि इसमें क्या होता है, क्लाइंट सर्वर नेटवर्क्स है, client and server networks are more difficult to setup and more expensive to install. Peer to peer में देखिए हम क्या करते हैं, जो केबल होती है सिंपली उससे आप कनेक्टिविटी कर सकते हैं। जो दूसरा होता है क्लाइंट और सर्वर, उसका सेटअप करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है और वो एक्सपेंसिव भी रहता है। कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क की बात करें, यहाँ से भी आपको एक प्रश्न देखने को मिलेगा कि कंप्यूटर के जो इंटरनली कंपोनेंट्स या नेटवर्किंग के जो कंपोनेंट्स होते हैं कौन-कौन से होते हैं। तो यहाँ पे है हमारे पास हब है, ठीक है, उसके बाद स्विच आता है, राउटर है, गेटवे है और नेटवर्क इंटरफेस कार्ड है। पहले भी हम इसको एक बार पढ़ चुके हैं। नेटवर्क टोपोलॉजीज क्या होता है, नेटवर्क टोपोलॉजीज आइए समझते हैं इसको। The term topology in the context of communication network refers to the way the computers or workstation in the network are linked together according to the physical arrangements of workstations and nature of work. There are three major types of uh, uh, network topologies. ठीक है, तीन तरह की मुख्यतः इन्हें माना जाता है, नेटवर्क टोपोलॉजी है, स्टार टोपोलॉजी है और रिंग टोपोलॉजी है। देखिए नेटवर्क टोपोलॉजी इसमें uh, हम क्या करेंगे, इसमें जो कंसीडर करते हैं किस तरह से इनकी कनेक्टिविटी है। स्टार टोपोलॉजी उसमें क्या होगा, स्टार की तरह कंप्यूटर्स को आपस में जोड़ा जाएगा, ठीक है जी। रिंग होगा तो उसमें रिंग की तरह कंप्यूटर्स को जोड़ा जाता है, ठीक है जी। या नेटवर्क होंगे तो इस तरह से कंप्यूटर्स को वहां पे आपस में कनेक्ट किया जाता है, इसके बारे में बताया जा रहा है। उसके बाद देखिए और भी कुछ टोपोलॉजीज होती है, जैसे हाइब्रिड टोपोलॉजीज है, लॉजिकल टोपोलॉजीज है, बस टोपोलॉजीज है, इनको भी आप लोग एक थोड़ा सा ओवरव्यू कर लीजिएगा। कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर सिस्टम में आते हैं, मैसेज है, सेंडर है, मीडियम है और रिसीवर है। पिछले वीडियो में हमने इसको डिस्कस कर लिया है। अब आते हैं communication protocol. A protocol performs the following function. क्या क्या का काम प्रोटोकॉल के द्वारा किए जाते हैं, इतना तो हमारे दिमाग में है कि प्रोटोकॉल क्या होता है, it is a set of instructions, आपको हमेशा याद रखना है। अब हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं protocol performs the following functions, कौन कौन से, डाटा राउटिंग है, डाटा फॉर्मेटिंग है, एरर कंट्रोल है, डाटा सीक्वेंसिंग है, फ्लो कंट्रोल है और डाटा सिक्योरिटी है। Next one is OSI model, ठीक है, this is very important. Open system interconnection किस तरह से किया जाता है इसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। Initial computer network have their own set of standards and convention that were hardware dependent. The open system interconnection model was intended to be a blueprint for a set of uh, worldwide communicate standards uh, which would enable all computers everywhere to get uh, interconnected easily. The seven layer of OSI models are. OSI model में कितनी लेयर्स होती है? सात लेयर होती है, आपको याद रखनी है। सबसे पहली कौन सी है? फिजिकल लेयर है। Second one is data link layer है, ठीक है जी। Next one is network layer है, ट्रांसमिशन लेयर है, सेशन लेयर है, प्रेजेंटेशन लेयर है और एप्लीकेशन लेयर है। ये सारी साथ के साथ आपको यहाँ पे सेल्फ स्टडी भी इनकी करनी होगी। सेल्फ स्टडी करने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे इस वेबसाइट पे जाना है Study को डॉट इन पे। इस वेबसाइट में जाके आपको joa it की एक बुक की इमेज दिखेगी, उस इमेज की डिस्क्रिप्शन में जाना है आपने, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में जाके इस किताब के कंटेंट्स देख लीजिएगा, बहुत ही बेहतरीन किताब है joa it की परीक्षा के लिए, क्योंकि इस किताब से हम यहाँ पे पढ़ने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन आपको इसमें इतनी ज़्यादा हदें सामग्री, क्योंकि 656 पेजेस की किताब है, 60 इसमें चैप्टर्स है, तो यहाँ पे हम इसको 100% कवर अप नहीं कर सकते हैं, लेकिन जितना पॉसिबल हो रहा है उतना हम कवर अप करेंगे। तो इस किताब को अपने पास में रखिए और जब भी हम हम आपको ये वीडियो यहाँ से देते हैं तो उसके साथ में आपको सेल्फ स्टडी भी करनी है। तो ये सेवन लेयर्स आपको सेल्फ स्टडी में पढ़नी है। अगला है हमारे पास टीसीपी और आईपी मॉडल। सबसे पहले समझिए टीसीपी क्या होता है। TCP stand stands for transmission control protocol है और इंटरनेट आईपी क्या होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल है। In 1960 TCP IP model was designed by developed by department of defence DoD के द्वारा इसे बनाया गया था। The TCP IP model is a version of the OSI model. It contains four layer, चार लेयर्स इसमें भी होती है। कौन कौन सी होती है जी? एप्लीकेशन लेयर है, ट्रांसपोर्ट लेयर है, इंटरनेट लेयर है, नेटवर्क एक्सेस है। ये भी आपको लर्न करना है, यहाँ से प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। इंटरनेटवर्किंग टूल्स में हम किसका इस्तेमाल करते हैं? हब्स है, स्विच है, राउटर है, गेटवे है और ब्रिजेस है। कॉमन नेटवर्क सर्विसेज की बात करें, ऑथेंटिफिकेशन सर्वर सर्विसेज है, ऑथेंटिकेशन ऑथेंटिकेशन सर्विसेज है, डीएनएस है, डायरेक्टरी सर्विसेज है, ईमेल है, प्रिंटिंग है, नेटवर्क फाइल सिस्टम है, टेलनेट है और एफटीपी है। वायरलेस नेटवर्क देखिए आज की डेट में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। यदि हम बात करें वायरलेस, वायरलेस का मतलब है कि आपकी जो कनेक्टिविटी बनेगी वो बिना वायर से बनेगी। टाइप्स ऑफ वायरलेस नेटवर्क में देखिए ब्लूटूथ आता है, उसके बाद वाईफाई है और फिर वाईमैक्स है। करेक्टरिस्टिक्स ऑफ वायरलेस टेक्नोलॉजी, तो इसमें देखिए डिपेंडेबिलिटी है, एफिशिएंसी है, मैक्सिमम रेंज है, सिक्योरिटी है, मोबिलिटी मोबिलिटी है और उसके बाद मार्केट कंपैरिजन करेंगे तो आपको ये काफ़ी सस्ता भी पड़ता है। तो यहाँ पे आपको ये भी सेल्फ स्टडी में एक एक लाइन के हैं, इनको आप पढ़ लीजिएगा। हो सकता है इसमें से भी कोई प्रश्न बन जाए, जैसे आपको यहाँ पे एब्रीविएशन पूछी जा सकती है, डब्ल्यू ए पी की क्या होता है, वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल है।
देखिए ये सारे आपने सेल्फ स्टडी में करने, क्योंकि काफ़ी बड़ा चैप्टर है, तो इसमें हमें देखना, <clears throat> इसमें आगे भी हमें कुछ इसमें और भी पढ़ना है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है जी। तो नेक्स्ट यहाँ से जो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे यहाँ पे लगता है इस चैप्टर में जो सेकंड कंसेप्ट इसका इंपॉर्टेंट है वो है आपका ट्रांसमिशन मीडियम। देखिए ये जो सिलेबस है मैं पुनः आपको बता दूं, I T, I T E S और I P उसी से लिया गया सिलेबस है, ठीक है जी। उसी के ऊपर हम काम कर रहे हैं। सी एस को भी इसमें जोड़ लीजिएगा, कंप्यूटर साइंस को। हम कहीं भी बाहर नहीं जाएंगे, जो ये चीज़ें आपको पढ़ाई जा रही है बिल्कुल कंप्यूटर की है। जो ये चार शब्दों का इस्तेमाल कमीशन की वेबसाइट पर जो किया गया सिलेबस में उसी के अनुरूप है। तो आप इस सिलेबस के ऊपर अपनी पूरी निगाहें रखिएगा। ऐसा नहीं है कि आप कहीं अन्य सोर्सों ऐसी किताबें पढ़ते रहे जिनमें कोई सिलेबस के लेना देना ही नहीं है, ठीक है जी। तो आइए समझते हैं इसको, ट्रांसमिशन मीडियम क्या होता है। दो तरह से होता है जी, गाइडेड मीडिया और अनगाइडेड मीडिया, ठीक है जी। गाइडेड मीडिया में क्या होता है जी, physically path which the signals are propagated, there are four types of. देखिए ओपन वायर है, ट्विस्टेड पेयर केबल है, कॉक्सिक केबल है और ऑप्टिकल केबल, जो कि सबसे महत्वपूर्ण है। काफ़ी स्पीड सिक्योर, आपने देखा होगा ऑप्टिकल फाइबर केबल के माध्यम से ग्राम हमारे जो डिजिटल इंडिया के अंतर्गत ग्राम पंचायतों को भी जोड़ा जा रहा है। देखिए गाइडेड मीडिया में आपने याद रखना है, इसमें हम केबल का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है जी। ये सारे क्या है, टाइप्स ऑफ केबल है। जो अनगाइडेड है ये वायरलेस होता है, ठीक है जी। तो अब आप समझ जाएंगे, कभी भी आप इसको नहीं भूलेंगे और यहीं से आपका प्रश्न बनेगा। गाइडेड मीडिया में केबल का इस्तेमाल, अनगाइडेड में आप ये वायरलेस कनेक्टिविटी है, ठीक है जी। इनके बारे में, केबल्स के बारे में हल्का हल्का सेल्फ स्टडी कर लीजिएगा। अनगाइडेड मीडिया में क्या आता है आपके पास, सैटेलाइट। देखिए सैटेलाइट कितने पॉपुलर थिंग्स है आज की डेट में, हमें विभिन्न तरह की सर्विसेज सैटेलाइट के माध्यम से मिल रही है। उसके बाद माइक्रोवेव्स है, ठीक है जी। Next one is data transmission services है। डायल अप लाइन होती है, लीज्ड लाइन होती है, इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क है, वैल्यू एडेड नेटवर्क है। इसमें मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए डायल अप कनेक्शन तो इजीली टेलीफोन के सर केबल के साथ में बनाया जाता है, इंटरनेट के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। लीज्ड लाइन क्या होती है, देखिए जैसे मान लो ये सर्विस प्रोवाइडर है, ठीक है जी, तो इसके बीच में देखिए बहुत से क्लाइंट्स होते हैं, ठीक है। जैसे हम डायल अप का क्या करते हैं, यहाँ पर सर्विस प्रोवाइडर है, ये सारे के सारे लोग क्या करेंगे, सर्विस एक्सेस करेंगे डायल अप लाइन्स में। लीज्ड लाइन में क्या होगा, ठीक है जी, यहाँ पे हमारे पास एक होगा, ये सर्विस प्रोवाइडर है, ठीक है जी, बीच में किसी को भी सर्विस नहीं मिलेगी, सीधी क्लाइंट को ही दी जाती है, ठीक है जी। तो जैसे बड़े बड़े हमारे ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं जिनमें काफ़ी तीव्र गति से इंटरनेट की कनेक्टिविटी चाहिए होती है, उसके लिए किसका इस्तेमाल करते हैं, लीज्ड <coughs> लाइन का इस्तेमाल करते हैं ताकि सर्विस उन्हें बेटर मिले। देखिए बेटर मिलेगी यहाँ पे सीधी आप डायरेक्ट आपकी कनेक्टिविटीज़ है, बीच में किसी तरह की कोई भी क्राउड नहीं है। This is very important. आगे इसमें है देखिए फिर मल्टीप्लेक्सिंग टेक्निक्स है, जिसमें हम एफ डी एम का इस्तेमाल करते हैं, टी डी एम का इस्तेमाल करते हैं। देखिए आपको सेल्फ स्टडी काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में इस किताब को लिखा गया है, ठीक है जी। तो आप इसको थोड़ा सा सेल्फ स्टडी कर लीजिएगा, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। स्विचिंग टेक्निक्स है, क्योंकि चैप्टर काफ़ी बड़ा है। समरी को भी आपने सेल्फ स्टडी में करना होता है। समरी में बहुत ही महत्वपूर्ण समरी है हमारी इन किताबों की। देखिए लेखन की विधि भी आपने देख ली होगी।
सबसे पहले आपको चैप्टर की इंट्रोडक्शन मिलती है, उसके बाद इसकी जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वो यहाँ पे डाले गए हैं। उसके बाद यदि आप देखिए आगे बढ़ेंगे, बिल्कुल डायग्राम किस पूरी की पूरी किताब आपको इसी तरह से डिजाइन की गई है, ठीक है। उसके बाद आपको कंप्लीट थ्योरी मिलती है और उसके बाद आपको समरी मिलती है। समरी का मतलब क्या होता है कि जो आपने चीज़ें ऊपर पढ़ी आप उनको एक बार फिर से यहाँ पे समराइज़ कर सकते हो। उसके बाद आपको पढ़नी होती है इंपॉर्टेंट एब्रीविएशन। हर चैप्टर में इसी विधि को अपनाया गया है, तो आप यहाँ पे इंपॉर्टेंट एब्रीविएशन को पढ़ लीजिए। उसके बाद देखिए एब्रीविएशन से काफ़ी अच्छी जाली गई है इस चैप्टर में। उसके बाद आपको आगे जाना है इंपॉर्टेंट नेटवर्क टर्मिनोलॉजी। नेटवर्क की कौन कौन सी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी होती है, क्योंकि टर्मिनोलॉजी से भी प्रश्न निकल के आता है, तो इनको पढ़ लीजिएगा, ठीक है जी। उसके बाद देखिए आगे आएंगे आप तो आप सिंगल लाइनर पढ़िएगा, बहुत ही सिंपल और महत्वपूर्ण सिंगल लाइनर्स है। मैं आपको नहीं करवाऊंगा यहाँ पे क्योंकि हमारा कोशिश रहती है कि पंद्रह मिनट से कम कम का ही वीडियो हो, ठीक है जी। तो ये आपको खुद पढ़ लेने हैं सेल्फ स्टडी में। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ से देखिए बहुत सोच समझ के इस किताब की रूपरेखा को रखा गया है, तो आप इसको देखिए सेल्फ स्टडी इनको कर लीजिएगा। उसके बाद आपको लगाना होता है फिर इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सेट। देखिए यहाँ पर भी आप एमसीक्यू पढ़ेंगे, मैं आपको बता दूं ये पूरे के पूरे एमसीक्यू आप यहाँ पर पढ़ेंगे। उसके बाद जो इस किताब का जो सबसे लास्ट का भाग है वहाँ पे आपको दो मॉक टेस्ट भी अवेलेबल करवाए गए हैं। इसी किताब की यदि हम बात करें तो किताब को परचेज़ करने के लिए इस वेबसाइट पर जाइए, Elite Study co dot in पे परचेज़ कर लीजिए। अभी आपको ये किताब फोर हंड्रेड फिफ्टी इसका प्राइस है, फोर हंड्रेड ट्वेंटी नाइन में मिल रही है। जो इसका अगला वर्जन आने वाला है उसमें इस किताब आपको फोर हंड्रेड नाइन्टी फाइव रुपीज़ की मिलने वाली है। वो क्यों मिलने वाली है? क्योंकि उस किताब में कुछ हल्की फुल्की एडिटिंग भी की गई है और प्रिंटिंग कॉस्ट भी इस किताब की बढ़ चुकी है। अगले लेक्चर में हम डिस्कशन करेंगे इंटरनेट के बारे में। विशेष तौर पर इंटरनेट से भी बहुत से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप नियमित रूप से सुनते रहिए, थोड़ा सा वीडियो को शेयर करते रहिए, तभी हम आपको और भी जल्दी जल्दी ये वीडियो उपलब्ध करवा देंगे। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.